दोस्तों, एक फरवरी 2022 को इंडिया की फाइनेंस मिनिस्टर ने पार्लियामेंट में यूनियन बजट 2022-23 प्रेजेंट किया। इस बजट की कई चीज़ें अभी डिस्कशन का पॉइंट बनी हुई हैं, बट एक चीज़ है जिसने लोगों का बहुत ध्यान खींचा है, वो है गवर्नमेंट ने जो स्टेप लिया है digital currency पे और cryptocurrency पे। गवर्नमेंट ने अब cryptocurrency को इंडिया में टैक्सेबल कर दिया है। अब वो उस पर थर्टी परसेंट का टैक्स चार्ज करेगी अगर आपको कोई इनकम होती है due to trading of cryptocurrency, यानी आप cryptocurrency बेच करके अगर आपको कोई इनकम होती है तो उस पर thirty percent government tax charge करेगी, प्लस एक परसेंट का टीडीएस चार्ज करेगी। और इसी के साथ साथ गवर्नमेंट ने यह भी अनाउंस किया कि अब इंडियन गवर्नमेंट थ्रू RBI अपनी खुद की digital currency लॉन्च करेगी जो as a cryptocurrency trade करेगी, बट इसको रेगुलेट करेगी RBI और गवर्नमेंट के कंट्रोल में ये करेंसी रहेगी। इसी प्रपोज्ड Indian digital currency को हमारे प्राइम मिनिस्टर ने अभी बड़े सिंपल शब्दों में समझाया है, जिसे हम लेमन लैंग्वेज कहते हैं। अभी रिसेंटली उनकी एक वीडियो आई है जिसे आप सुनिए और ख़ुद समझिए कि ये digital currency आखिर है क्या।
साथियों, आज के अखबारों में Central Bank Digital Currency की भी काफी चर्चा है। इससे डिजिटल इकोनॉमी को बहुत बल मिलेगा। ये डिजिटल रुपया अभी जो हमारी फिजिकल करेंसी है उसी की तरह डिजिटल स्वरूप लेकर के RBI द्वारा ही उसको पूरी तरह कंट्रोल किया जाएगा, मॉनिटर किया जाएगा, उसका विस्तार किया जाए। और ये ऐसी व्यवस्था होगी जिससे फिजिकल करेंसी से एक्सचेंज भी किया जा सके। जैसे कोई आपको डिजिटल रूपी में पे करेगा तो आप उसको कैश में बदल पाएंगे। Digital payment, online payment, retail payment ज्यादा सुरक्षित होगा, रिस्क फ्री होगा। इससे ग्लोबल डिजिटल पेमेंट सिस्टम के निर्माण में भी आसानी होगी। ये डिजिटल रुपया फिनटेक से जुड़े सेक्टर को अनेक अवसर देगा। इससे कैश को प्रिंट करने, हैंडल करने, डिस्ट्रीब्यूट करने में जो बोझ पड़ता है वो भी कम होगा।